ଦିଲ୍ଲୀରେ ବୃହତ ରୋଜଗାର ମେଳା, 51 ହଜାରଙ୍କୁ ନିଯୁକ୍ତି ପତ୍ର ଦେଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ଚାକିରି ଆଶାୟୀଙ୍କ ପାଇଁ ଇଏ ବଡ଼ ସୁଯୋଗ।
कौशल विकास केंद्रों में युवाओं को ट्रेनिंग दी जा रही है। हमारे युवाओं को एक्सपीरियंस और अपॉर्चुनिटी के लिए भटकना न पड़े, हमने इसकी भी व्यवस्था की है। प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना के तहत भारत की टॉप 500 कंपनीज में पेड इंटर्नशिप का प्रावधान किया गया है। हर इंटर्न को एक साल तक 5000 रुपया प्रति माह दिया जाएगा। हमारा लक्ष्य है कि अगले 5 वर्षों में 1 करोड़ युवाओं को इंटर्नशिप का अवसर मिले। इससे युवाओं को अलग-अलग सेक्टर्स में रियल लाइफ business एनवायरनमेंट से जुड़ने का मौका मिलेगा। उनका ये अनुभव उनके कैरियर के लिए बहुत लाभकारी होगा। साथियों, विदेशों में भी भारतीय युवाओं को आसानी से नौकरी मिले, इसके लिए भी भारत सरकार नए मौके बना रही है। हाल में ही जर्मनी ने, आपने अखबार में पढ़ा होगा, जर्मनी ने भारत के लिए स्किल वर्कफोर्स स्ट्रेटेजी जारी की है। जर्मनी ने स्किल्ड भारतीय युवाओं को, जिनके पास हुनर है, ऐसे भारतीय युवाओं को हर वर्ष, पहले कभी 20,000 लोगों को वीजा मिलता था, इन्होंने ऐसे नौजवानों के लिए हर वर्ष 90,000 वीजा देने का तय किया है। मतलब 90,000 लोगों को वहां रोजगार के लिए जाने का अवसर मिलेगा और इसका बहुत बड़ा फायदा हमारे युवाओं को होगा। भारत ने हाल के वर्षों में 21 देशों के साथ माइग्रेशन और रोजगार से जुड़े समझौते किए हैं। इनमें गल्फ कंट्रीज के अलावा Japan, Australia, France, Germany, Mauritius, Israel, UK और इटली जैसे बहुत आर्थिक रूप से संपन्न देश शामिल हैं।
यूके में काम करने, पढ़ाई करने हर साल 3000 भारतीय दो साल का वीजा हासिल कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में दो हर साल हमारे 3000 छात्रों को पढ़ाई करने का अवसर मिलेगा। भारत का टैलेंट भारत की प्रगति ही नहीं बल्कि विश्व की प्रगति में भी बढ़ चढ़ करके उसका हिस्सा बढ़ता जा रहा है और हम इस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, आज सरकार की भूमिका एक ऐसा आधुनिक सिस्टम तैयार करने की है जहां हर युवा को अवसर मिले और वो अपनी एस्पिरेशंस को पूरा कर सके। इसलिए आप चाहे जिस पद पर हो, आपका लक्ष्य यही होना चाहिए कि युवाओं को, नागरिकों को ज्यादा से ज्यादा सहूलियत मिले। साथियों, आपको सरकारी नौकरी मिलने में देश के टैक्स पेयर और नागरिकों का अहम योगदान है। हम अपने नागरिकों की वजह से हैं, हम जो कुछ भी हैं देश के नागरिकों के कारण है। हमें जो अवसर मिल रहे हैं उनके कारण मिल रहे हैं और नागरिकों की सेवा के लिए ही हमें ये नियुक्ति मिली है। बिना खर्ची, बिना पर्ची, ये नौकरी का जो नया कल्चर है ना, हमें भी ये कर्ज चुकाना है नागरिकों की सेवा करके, उनके जीवन की मुसीबतें कम करके। और हम किसी भी पोस्ट पर क्यों ना हो, हमारा दायित्व तो कोई भी क्यों ना हो, चाहे पोस्टमैन पर का पद हो या प्रोफेसर का, हमारा काम देशवासियों की सेवा करना है, गरीब से गरीब की सेवा करना है। दलित हो, पीड़ित हो, आदिवासी हो, महिला हो, नौजवान हो, जिसकी भी सेवा करने का मौका मिले, हमें उसे अपना भाग्य मान करके देशवासियों की सेवा करनी चाहिए। आप उस समय भारत सरकार में नौकरी के लिए आए हैं जब देश ने विकसित भारत का संकल्प लिया है। इस लक्ष्य को पाने के लिए हमें हर सेक्टर में बेहतर प्रदर्शन करना होगा और ये आप जैसे नौजवान साथियों के बिना संभव नहीं होगा।
इसलिए आपको सिर्फ अच्छा काम करना है इतना ही नहीं है, बल्कि आपको सबसे बेहतर करके दिखाना है। हमारे देश में सरकारी कर्मचारी ऐसे होने चाहिए जिनकी मिसाल उदाहरण के रूप में दुनिया भर में उनकी चर्चा होनी चाहिए। देश को हमेशा हमसे अपेक्षा हो, बहुत स्वाभाविक है। और आज जब एस्पिरेशनल इंडिया का वातावरण है तो अपेक्षाएं जरा ज्यादा भी है, लेकिन वो अपेक्षाएं भी हमारी अमानत है। वही अपेक्षाएं देश को आगे बढ़ने की ऊर्जा देती है। और तब जाकर के हमारा दायित्व बनता है कि हम देशवासियों की अपेक्षाओं पर खरा उतरे। साथियों, इस नियुक्ति के साथ आप अपने व्यक्तिगत जीवन की भी एक नई यात्रा शुरू करने जा रहे हैं। मेरा आग्रह है कि हमेशा विनम्र बने रहें। हम सेवक हैं, हम शासक नहीं हैं। अपनी इस यात्रा में कुछ नया सीखने की अपनी आदत को कभी भी मत छोड़ना। लगातार नया सीखते रहना चाहिए। और सरकारी कर्मचारियों के लिए भारत सरकार आई गॉट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म पर विभिन्न प्रकार के कोर्सेज उपलब्ध कराती है। आप ऑनलाइन जाकर के उस प्लेटफॉर्म से जुड़कर आपकी जब भी समय की सुविधा हो, जिस विषय में आपकी रुचि हो, आप डिजिटल ट्रेनिंग मॉड्यूल का लाभ उठा सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा कोर्सेज आपको पूरे करने चाहिए। और मुझे विश्वास है साथियों कि आपके ही पुरुषार्थ से 2047 में देश विकसित भारत बनने वाला है। आपकी उम्र आज 20, 22, 25 होगी। आप अपनी नौकरी के उत्तम अवस्था में होंगे, तब देश विकसित भारत बन चुका होगा। आप गर्व।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।